क्या हिंदतों के एजेंडे पर लोटी है वीजेपी, क्या सेफरन पॉलिटिक्स, यह कहें भगवा राजनीती, एक बार फिर से यूपी चुनाओं को देखते वे लोट रही है, यूपी इलेक्शन के केंद्र में क्या ये सब कुछ हो रहा है, मेरे साथ चार बड़े महमान पहले तो आप पे भगवा करन के आरोप लग रहे थे, पहले आप पे लग रहे थे कम्मिनलिजम के आरोप, आप तो आप पे अदानी और अम्मानी तक के आरोप लग रहे हैं, जवाब दीजे इंका सर। आप पयारोप लगा रहे हैं? और श्रीमती सोनिया गांधी राहूल गांधी जी मुचलके के उपर चल रहे हैं नेस्टर हरा प्रत्यारोप कर रहे हैं तो देश की जनता यह समझ रही है भाई किसका क्या करेक्टर है और किसकी क्या फैक्ट्यूल पोजिशन है अब आप आईए भगवा वाले विशे के उपर जो आप कह रहे थे अभी हमारे समाजवादी पार्टी के साथ ही अब वादमी साहब की इतना काम किया उत्तर प्रदेश में जितना 20 साल में नहीं हुआ हुआ है जो कि अखिलेश जी ने सदन के पटल पर स्विकार किया है ऐसा कभी नहीं हुआ उत्तर प्रदेश में इसलिए आपका तो बहुत ही महान योगदान हो प्रदेश में बीस साल में आप नहीं करते हैं अर रही बात इसकी भगवा करना और आप सांपरदाइक राजनीत की बात करता हूँ तो एक बात देता हूँ दादरी की घटना एक घटना हुई थी ग्रह मंत्राले ने तत्काल रिपोर्ट मांगी तो ये आपका असली चरित्र दर्चाता है कि आप ये क्या कर रहें और सर्वोच नहाले ने चांटी पड़ी की तो योकानगर के मुद्धे के उपर जो एक बहुत के देश के बड़े इस्ट्रिंग चैनल ने इस्ट्रिंग आपरेशन किया था उसमें चाह निकला था कि समाजवादी पार्टी के वरिष्टम मंत्री में उनको आकर आप मुझा पणनगर में वो काम किया जिसकी वैसे दंगा भड़का मधुरा में क्या हुआ एक और वरिष्टम मंत्री का सिदा इस्ट्रा ने ये बताया है कि आप लोगों आपके लोगों ने और अभी बहुत आपके पास पियल पुनिया आपकी सरकार पर बड़े कंभी रारोप लगे सरा जवाब दीचे उसके बाद अब आपके उपर तो मंत्री भी खेद वेक्ट कर चुकी पढ़ान मंत्री बहुत सके मगर आदर्णी बदोरिया जी आपकी पार्टी की सुप्रीमों और काशी राम मंदिर वहीं बनाएंगे पर तारिफ नहीं बताएंगे पर तारिफ नहीं बताएंगे वो सब कहते हैं कि पहली बार हम हंदुस्तान में कर रहे हैं मुझे फने में रिपोर्ट को नहीं मांगी ये कौन कहता है ये जूट ना बोला जाया करें आपने कहा के अरे पुरे संबान से कह रहा हूं कि आप गलग दोल रहे हैं पुलिया साथ केंदर सरकार में ना कोई दी थी उनको तड़ी पार कि आदेश देगे तो यूं गुजराथ में गुजराथ में बात करते हैं और ये इनके अपने राष्ट्रे अदेक्ट बात करते हैं कहराना की बात करते हैं ये कौन सा है मुझे एक ये बताया जाए किसों कारकरां जिससे जन्ता को को लाप पहुचा हो जो हमें मोका था कि विदेशों से तेल सस्ता हुआ है यह प्यूपनिया साफ आप विपकषी पार्टी थै rif पिल पुनिया सब आप विपक्षी पार्टी हैं पिल पुनिया सब सुनने तो आप साल भी सुनले पील पुनिया सब आता नगे पुनियाशने intéकरे दो साल चूए haben दो साल शूका पड़ा किसानों को क्या रात दी ये तो बता दे पियल पुनिया साब आप केंदर में भी विपक्ष में हैं और राजी में भी विपक्ष में हैं एक बात बताईए आप इन सब चीजों को लेकर जनता के बीच कप जा रहे हैं ना तो आप लखनों में दिखते हैं कभी इस चीज़ को उठाते हुए ना दिल्ली में दिखते हैं आप चिंता मत करिये, जो टिंडोरा पीट रही है, ये डोहल को जा बजा के बता रहे हैं, कुछ नहीं किया, एक रती भर का काम नहीं हुआ, अब बहंगा ही हो गई है, मैं आता हूँ, ठीक अबू आज़ी, पूछिए क्या पूछ रहे हैं, बोलिए आपनी कन्विनस के इसाब से हर कोई इशू बदल रहा है, सर, बहुत सारी बाते होती रहे हैं, रहे हैं, आप यूपी पे बोली है, मैं आपको बोलने से मना नहीं कर रहा हूँ, लेकिन आप बुछ राइगे, आप तरनातक जाएंगे, आप बुरिसा जाएंगे, तो बहुत सारी बाते होती रहा जाएंगे, मुझे कोई दिक्कत नहीं है। इंक्वारी की रिपोर्ट नहीं आई, क्लीन चीट नहीं मिली उस वक्त तक मंत्री को कुर्सी पर नहीं लाया गया। अबु आजमी आप सुनिये, एक मट सुदिन बदोर यहाता हूं मैं आपके पास। अबु आजमी आप ना मानिए, आप ना मानिए दादरी में कमजोर लॉन ओडर की वज़ा से कुछ हुआ। आप ना मानिए कि कहराना में जो कुछ हो रहा है वो लॉन ओडर इशू है अगर किसी धर्म विशेश से न जोड़े। आप ना मानिए कि मतरम में आपकी कानून व्यवस्था का फलियोर दीखा लेकिन ये मानिए कि कानून व्यवस्था कहीं ना कहीं आपकी सरकार के लिए कमजोर कड़ी है सर। आप जुटला नहीं सकते इस बात को बोलिए आप जवाब दीजे नहीं आप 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 ना मानिए अगर इसकी इनको इनको इसके इनको की इंकोरी होगी सारा का सारा दोश BJP और आरेसे से लोगों पड़ेगा जीस तरह से मुझफ़त नकर में हुआ है दादरी में लोगों ने जाकर डबरस्ती मारा है याँ बदोरिया जी के सवाल का जबादी ज़बी खुद है कर रहे हैं फो मिनिस्टर जो है ग्रेग मुख मंत्री है वो अपनी जाच खुद कर रहे हैं जो किसी ज़त से उपरी करने को त्यार एक रही है ना बिलकुल आप सी बीआई को दीए आपका भूत का दूत पानी का पानी हो जाएगा अखलेश यादभ मुख मंत्री है और राम निक्षियादब दो साल वहां बैटा रहा एक मारता पीटा रहा पुरिस को जजों को आपके मुख्बंतरी हाथ पे हाथ रखके बैटे रहे और जमीन पर कब्जा होता रहा है आपने इतावा में कब्रिस्तानों पर कब्जा कर लिया है आपका फुल दाल गलने वाली वी किरके बात करते हैं आप दिल्ली जाकर देखिए दिल्ली में क्या हो रहा है नाई ना, सुनिए मेरी बात सुनिये पैल पुनिया साथ, मैं आता हूँ के पस अबू आजमी और सुदीन बदौरिया आप दोनों से मेरा एक सवाल है अबू आजमी और सुदीन बदौरिया आप दोनों से मेरा एक सवाल है सुनिये मेरी बात सुनिये सर सर मेरी बात सुनिये सर मेरी बात सुनिये आप लोग है पर हम इनके साथ नहीं जाएंगे जो जिनके डेलिगेशन कौन लेके जाएगा भारती जंता पार्टी से सबसे पहले पहुंचा रहे हैं उसका सवाल पूचे सदान सुच्वेदी से उसका सवाल पूचे सुधान सुच्वेदी से लेकिन उससे काम नहीं चला इनका उसमें चले ठीक है मैं आता हूं कि बस तो और आज समाजवादी पार्टी की सरकार चार सारे चार साल से है तो सारा का सारा दो समाजवादी पार्टी भी लगाएंगा किराना से लोग जा रहा है प्लाइन करके अपने कारबार करने के लिए धंदे बिजनेस के लिए या कुछ वहां पर रंगडारी मांगने वाले उनकी हो या जवाब कौन देखा चलिए ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है सुदानशु तरवेदी से जवाब देजे जल्दी से उसके बाद मेरे पास भी एक सवाल लाप के लिए फिर मैं आप सो सवाल पूछूंगा पहले आप इनका जवाब दी ये तीनों पार्टियां एक ही वोट बैंक पे केंद्रित होकर ऐसी पृतिस परदा है कि जवाबी कम वाली चल रही है कि अगर एक में एक संटेंस बोला तो दूसरे को मौका देने के पहले कूद पढ़ रहे हैं इसलिए हमें बोलने का मौका नी दे रहे हैं तो आपको क्यो हो रहे हैं पिर तीनों पार्टी तीनों पार्टी करे जा रहे हैं साथ साथ मिलके सरकार चला चुकी है आप अपनी बताईए ने कौन वोट बेंक की बात कर रहे हैं वोट बेंक की चिंता आपको है उस वोट के चिंता के नाते हैं आप भी भेग रहे हैं थ्री इस टू उन हो रहा है यहां पर मैं तो चाहता हूं सब अपनी बाते रखें उनको जवाब देने दीजे फिर आप आरोप लगाए और एक एक करके बात करते हैं मैं रिक्वेस्ट बार बार कर रहा हूं सर ताकि जनता को वीवर को आपकी बात समझ में आई सामने वाले की बात समझ में आई मैं देखिए मैं इन पर आरोप नहीं लगा रहा हूं मैं तो इनसे कह रहा हूं समाजवादी पार्टी को अपने अंदर बिले करा लिजिए क्योंकि वो भी महंत लोग भेज रहे हैं और आप लोग भी वही आप बहुत अच्छे वक्त हैं सर और अपने आ चाहूंगा कि कैराना जैसे गंभीर मुद्दे के ऊपर जिस प्रकार की राजनीती हुई वह दुखद है क्योंकि यह जथार्त है कि 2011 में वहाँ पर प्रतिशत सक्तर प्रतिशत बनाम तीस प्रतिशत था 2016 में वह 92 प्रतिशत बनाम आठ प्रतिशत हो गया इसके बाद भी आप उसको कहने नहीं नहीं इसमें तो वह रोजगार के लिए पहले गए तो मैं यह वाक्य पूरा कर लूँ यह वाक्य पूरा करने नहीं दिए पिर आप होलते चले जा रहे हैं आप दो मत हुले पुरिया प्रक उतुख भलं कर इस बनके तर्ग दे रहें और हकीकत क्या हुई यहाँ आप आसां के करी अंग तर्ग व्र्थ दे ले हैं ओर्त जिए पेर्बनで सबस्द्नाते हैं प्रयास करते रहते हैं यह बता देंगे अभी आपने पूछ लिया मैं सब मैं पूछ लेता हूं की बाद सुदान शुत्रविदी जवाब देजे इनका भी अब देखे मैं जवाब दे रहा हूं यह आख्रे 2011 की जन्गणना के आपके और अभी वर्तमान में मीडिया से लेकर जो आपके स्ट्रविदी पारेले तक की और जो उतलब दिपोर्ट्रों का ने तो क्या बात आप बता दीजेए ने आपके यहीन की फित्रत है आप बता दीजेए पियल पुनिया साथ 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 कि दुबरी और करी बंज मैं सई तरद्र सर्वोच ने एले ने कहा था बंगलादेशी इंफिल्ट्रेशन इस लाइट एक्षरेनल एक्षराइशन जिस समय आप फिर बोलने लगें आप थीडिया थीग है सुदाशु तुवेदी मुद्धे पराते सुदाशु तुवेदी प्राटी का ये काला चेहरा ये विनमर्दा कर दिख रहा हूं क्योंकि वोट प्राइब वाइब दिया था देश के हर छेत्र आपके हुकम सिंग जी को नहीं दिखाय देता है लेकिन आपको दिखाय देता है आपके राच्चे अधिक्स को दिखाय देता है लेकिन हुकम सिंग जी को नहीं दिखाय देता है वो कहते हैं अपके राच्चे अधिक्स को दिखाय देता है वो कहते हैं अपके राच्चे अध कि हुकम सिंग जी इनके वरिष्ट रेता है वो कहते हैं कि इसमें कोई सामपरदाइकता नहीं है यह लाइन और प्रॉब्लम है वार रंगदारी वसूल होती है जिस तरह से प्लाइन हुआ है हिंदू फैमिलिस का प्लाइन हुआ है यह बात तो पहले भी आपने कही है लेकिन को और इनके राष्टे देख को यह सर्फ दिखाए देता है कि सब संपरदाइकता है ठीक है यह आपकी आपके पास नहीं उससे पहले सुदिन भदौरिया भी कुछ कह रहे हैं वो उनकी बात भी आड़ कर लेते हैं फिर आता हूं सुदिन भदौरिया बोलिए जल्दी अप मैं यह कहना चाहता हूं इनकी मंतरी निरेंजन जोती जी कहती है इस देश में रामजादे हैं और बाकी क्या है इसके बारे में यही पतला सकते हूं जिस शब्द का प्रियोग किया इनके मंतरी ने इनके तमाम दर्जनों मंतरियों ने ऐसी बाते कही है जिसमें देश में व कास की ठीक है ये कहना चाहता हूं कि ये और समाजवादी पार्टी दोनों मिलकर उत्तर प्रदेश के अंदर लहू बहाना चाहती है जैसे इन्होंने मुझफर नगर में किया और सर समय बिल्कुल खत्म हो चुका है अजर तो संवेधानिक मचिनरी ठीक है खत्म हो गई उत्तर में जो राश्पती शाषन जिसका कोई कारण नहीं था लागू किया गया पर उत्तर प्रदेश को नहीं लागू करते हैं क्योंकि इनकी मिली भगत है यह कहना चाहते हैं दौनों लोग बिल्कुल कम है देखिए मैं कहना चाहूंगा भदवरिया जी पहले ही बोल चुके थे हमारी मंतरी के संदर में मंतरी खेद इवेक्चे कर चुकी हैं प्रदान मंतरी सदन के पटर पर बोच चुके हैं और आप लोगों समय कहना चाहूंगा यूपिये सरकार के प्रदान मंतरी ने शब्द बोला था मुस्लिम शुड है फर्स राइट ओवर दे नेशनल किया तब आप विड्रॉक किये इस ढंग की बात जिन लोगों ने की सरे आम धर्म का नाम लेकर जिनके ग्रह मंतरी ने सुशील कुमार चिंदे ने जनवरी 2013 में हिंदू आतंकवाद चब्द का प्रयोक किया जिसके लिए हाफिस सहीद ने सामाची ली ऐसे लोग अगर आकर सामपरदा इक्ता पे प्रवचन देते हैं तो देश की जनता उस हकीकत पर चुका है और मैं आप तीनों से जो रेस्ट आफ बीजेपी में आप तीनों से एक रिक्वेस्ट कर रहा हूँ अब मैं एक सवाल सुदानशु तरवेदी साब समय बिल्कुल खत्म है आपकी बात ज सब्सक्राने वाले लोगों की एक स्टाइल है सर वहां पर अगर कोई इस बात को कहे कि विवादी धाचा गिराने से नहीं रोका तो बहला मंदिर बनाने से कौन कोई कैसे रोकेगा कहराना मामले पर किसी ने पुरुसकार क्यों नहीं लोटाया या शिक्षा में भी भगवा करने का प्रयास करूंगा जहां तक विवादित हाचा की बात थी मैं आपको साधवाद दूंगा कि आपने विवादित हाचा शब्द प्रयों…… सरोच चिन्यायाले ने उसे विवादिढ़त रचाहीा कहा है मगरले सब बावरी concern कह कह को क्रूब सिंग कर गर्था कर दिया जहां तक बहगवा करन की बात है TP जिक्षा के बहगवा करन के कहके टो मैं यह कहना चाहूंगा कि जिस रितिहास में चंदर शेकाराजाओ, भगज सिंध, राजगरू, सुक्देव, अश्फाक उल्लाखा को आतंगवादी का जाता हो, जिसमें घुरूतेक बहादूर को plundering of the wealth कहा जाता हो जिसमें महाराना परताब को fanatic patriot कहा जाता हो जिसमें छत्रबती शिवाजी महाराज को सूरत का लुटेरा कहा जाता हो ऐसे इतिहास को हटाना मेरे विचार से इस रास्त के आसली सुरूप को लाना है भगवा करण नहीं है इन लोगों ने इतिहास की अपनी काली कर्टूते जो बगएर प्रमान के किताबों में लिख दी उससे बचाने के लिए भगवा करण चब्द का पने होगा जल्दी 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 इनका यकीन भारत के समभिदान में नहीं है इनका यकीन बाबा साथ भीम्राव अम्बेटकर दौरावाल बनाये का इस समभिधान में नहीं है इसलिए इन भगवा करण तो बाले लोगों ने 1950 में बाबा साथ कहता है बिल्कूल समय खतम हो चुका है सर, यूज रिजयो पॉइंट और ये दूनों लोग नहीं है बियस पी, एस पी और बीजे पी को कड़़़े में खड़ा कर रही ही, कौंग्रे सब को कड़़़े में खड़ा कर रही है, और बीजे पी रेस्ट आइश अफ बात आपके दीजे, फिर अबू आजमी से एक लाइन बिलुआ लूँगा पहले 6 साल है अटल जी की सरकार रही है तब तो इनको नहीं दिखाई दिया अबू आजमी जलदी जवाब दीजे आपकी सरकार पर भी सवाल है जलदी अबू आजमी फाइनल कमेंट डाक्टर भीम राव अमबेटकर के सम्विधान को जो लोग मिटाने की कोशिश करना है वो कभी नहीं हो सकता है सम्विधान में चेंजिंग करने के लिए थ्री फोर्ट के मजावटी चाहिए और जिंदगी में बीजे बी को मिलने वाली नहीं है आपने तो टेकनिकल बात रिख दी हैं आमबर ओके सर थैंक्यू सर थैंक्यू समय बिल्कुल करनों चुका है आप सभी का बहुत शुक्रिया हमासा जुडने के लिए तो सवाल हमने उठाया सैफरन पॉलिटिक्स के उपर क्या ये वापस आ रही है यूपी में क्योंकि यू चुनाओं तो बहुत नहीं है देखते हैं ये जान मुझके किया गया या गलती से हो गया ये तो आने वाला वक्त बताएगा फिलाल बिग स्टोरी बिग डिवेट में बस इतना ही आप देखते रहिए जी बिजनेस आपका फायदा नमस्तुरू